Similarities and differences in cultures. मैं आपको एक स्टडी के बारे में बताती हूँ, ह्यूमन वैल्यू इंस्टेंटिएशन। इंस्टेंट होता है वाक़या, कोई इंसिडेंस, कोई मिसाल। तो बिहेवियर की कोई मिसालें अगर हम दिए जाएं तो उनके पीछे कोई इकदार या वैल्यूज़ होती हैं। इन वैल्यूज़ को वो बिहेवियर रिप्रेजेंट करते हैं। मसलन आ, किसी बड़े के आने पे मेरा खड़ा हो जाना, ये तो बिहेवियर है, उसके पीछे वैल्यू क्या है? आप सब सोच रहे होंगे उसके पीछे अदब की, रिस्पेक्ट की वैल्यू है। तो बहुत से Cultures में मिलती है। बिहेवियर कंक्रीट होता है और वैल्यू जो है वो एक एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट है, जैसे आज़ादी या इंजॉयमेंट या बेनेवलेंस यानी मेहरबानी। तो ये तो एक एब्स्ट्रैक्ट है ना, मुझे कैसे पता चला कि आप मेहरबानी वाला बिहेवियर कर रहे हैं? तो इन्होंने कुछ Cultures में इस पे ये स्टडी की, तीन कंट्रीज से सैंपल लिया, India, United Kingdom and Brazil. दो स्टडीज़ की। पहली में उन्होंने लोगों से ये पूछा कि किसी वैल्यू को ज़ाहिर कैसे होती है, तो लोगों ने बहुत सी मिसालें दी। उसमें मैं आपको मॉडल दिखाऊंगी कि वो वैल्यूज़ जो हैं वो किस तरह डिस्ट्रीब्यूटेड हैं एक मॉडल में। और उसके बाद उन्होंने बिहेवियर बताए और कहा कि ये मैच करें कि इसके पीछे कौन सी वैल्यू है। ये जो रिसर्च है ये फ्रंटियर्स एक जर्नल भी है, उसका पूरा वेब एड्रेस मैंने यहाँ पे आपको दिया हुआ है। It's very interesting to read, a bit advanced research, but you will get used to it because उसका जिस्ट मैंने आपको पेश कर दिया है। वैल्यूज़ और बिहेवियर, फॉर एग्जांपल बिहेवियर है सेविंग वाटर, पानी की बचत करना। वैल्यू क्या है? Protecting environment. एक्शन है हमारा किसी को खैरात में पैसे देना। वैल्यू क्या है? हेल्पिंग। बिहेवियर है दोस्तों से खेलना। उसके पीछे जो वैल्यू है, जिस चीज़ को आप अहमियत देते हैं, वो है एंजॉयमेंट। अब इस स्टडी का नतीजा ये निकला कि एक मुल्क के अंदर इतनी वेरिएबिलिटी थी, इतना तनव्वो था, लोग एक दूसरे से इन ह्यूमन वैल्यूज़ में बहुत मुख्तलिफ थे, जबकि कंट्रीज़ के बीच में जो फ़र्क था वो उसके मुकाबले में कम था। ठीक, इसका मतलब ये है कि एक कल्चर में लोग मुख्तलिफ होते हैं अपनी वैल्यूज़ और बिहेवियर के हिसाब से, लेकिन उन बिहेवियर को वैल्यू से रिलेट करने में Cultures में कोई फ़र्क नहीं था। किसी को इसमें शक नहीं था कि आगे बढ़ के हाथ मिलाना जो है उसके पीछे वैल्यू है सोशल रिस्पेक्ट और सोशल बिहेवियर और फ्रेंडशिप। तो अक्रॉस Cultures डिफरेंस कम थे, विद इन कल्चर थे। इस बात पे सोचिएगा।
ये मॉडल है। ऊपर सेल्फ ट्रांसेंडेंस है, अपनी ज़ात से ऊपर उठना, नीचे है अपनी ज़ात को परवान चढ़ाना, सेल्फ इन्हेंसमेंट, खुद को बढ़ाना चढ़ाना, प्रमोट करना। लेफ़्ट को है ओपननेस और राइट को है कंजर्वेशन। कंजर्वेशन होता है बचाना और ओपननेस होता है एक्सपेंड करना, खोलना। तो आपको ये जो इसके अंदर कोहोर्ट्स नज़र आ रहे हैं, अब देखें सेल्फ ट्रांसेंडेंस में है यूनिवर्सलिज्म, ज़ात से बढ़ के पूरी यूनिवर्स का सोचना, बेनेवलेंस, लोग मेहरबानी, बहुत मेहरबान होना अपनी ज़ात में, इसमें लॉयल्टी भी है, वफ़ादारी यानी, और ऑनेस्टी भी है, ईमानदारी। नीचे आए तो सेल्फ इन्हेंसमेंट में अचीवमेंट, आप क्या हासिल कर रहे हैं, और पावर, ताकत, दौलत, सोशल पावर। लेफ्ट को देखिए, ओपननेस में है सेल्फ डायरेक्शन, मैं खुद जो चाहूँ अपना रास्ता इस्तेमाल करूँ, बनाऊँ। स्टिमुलेशन, जैसे आप बहादुर हो, डेयरिंग हो, रिस्क लेना जानते हो, नई चीज़ स्टार्ट कर सकें, चाहे वो बिज़नेस हो, चाहे तालीम हो, चाहे किसी कल्चर में जाना हो, चाहे अपने लिए फ़ैसला करना हो कि मैंने किसी चीज़ को ज़्यादा पढ़ना है, आपकी ज़िंदगी में बड़ा तनव्वो है, इंटरेस्ट है। और कंजर्वेशन में है सिक्योरिटी, यानी महफूज रहना, फैमिली की सिक्योरिटी इसमें सबसे अहम होती है। कन्फॉर्मिटी यानी ताबेदारी करना, फर्मा बरदारी करना, जो दिए गए हैं आपको सोसाइटी के नॉर्म्स, उसके मुताबिक रहना। तो Cultures में ये सारे मॉडल्स होते हैं। नतीजा क्या था इस रिसर्च का? People endorse the same values to much similar extent across cultures. Humanity है या बेनेवलेंस है या ऑनेस्टी है या एंजॉयमेंट है, उसको लोग उसी तरह समझते हैं जिस तरह के वो हैं, और उनके इंस्टेंस या उसकी जो क्या ज़ाहिर करता है ये करना, उसको वो बड़ी अच्छी तरह Cultures के बीच में अंडरस्टैंडिंग है उसकी। एक कल्चर के अंदर ज़्यादा वैरायटी है, जहाँ पे डिफरेंस है वो बस कॉन्टेक्स्ट में है। जिसकी एग्जांपल देते हैं ऑथर कि ब्राज़ील और यूनाइटेड किंगडम सेविंग कूड़ा, कूड़े को जगह पे डालना, कूड़ेदान में डालने को वो saving the environment, protecting the environment की, की वैल्यू से रिलेट करते थे, जबकि इंडिया में ऐसे नहीं था। और I am sure Pakistan में भी हम, क्योंकि एनवायरनमेंट प्रोटेक्ट करना एक अहम वैल्यू जब तक नहीं बनेगी तो फिर आपको ये सोचना होगा कि मैं किस किस तरह एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करता हूँ। तो उसने तबसरा किया है कि इंडिया के बाज़ार या पब्लिक प्लेसेस या घरों की गलियाँ देखें तो ये बात समझ आती है कि ये कूड़ा डालने को एक अहम वैल्यू से रिलेट नहीं करते।